Hi friends, we are going to find a square of two digit number by column method. ठीक है, तो हम क्या करना चलते हैं कि दो डिजिट नंबर का अगर स्क्वायर निकालना हो कॉलम मेथड से तो कैसे हम फाइंड आउट करेंगे। ठीक है, तो सपोज हम जान ले जान लेते हैं कि हमारा जो होता है टू डिजिट नंबर क्या होता है। देखो, जैसे आपका जो है टेन हो गया या इलेवन हो गया या थर्टीन हो गया या आपका टिल कहाँ से मान लो नाइन्टी सेवन, नाइन्टी एट या नाइन्टी नाइन तक, माने टेन से लेके जो आपका नाइन्टी नाइन तक जो नेचुरल नंबर होता है वो सारा जो आपका क्या होता है टू डिजिट नंबर होता है। मीन्स उसमें देखो first digit first digit second digit, ठीक है, उसमें टू डिजिट नंबर होता है। तो अगर टू डिजिट नंबर का अगर हमें स्क्वायर निकालना हो तो हम कैसे फाइंड आउट करेंगे बाई कॉलम मेथड। तो देखो सपोज मान लो कि हमको क्या चीज़ का ट्वेंटी फोर का स्क्वायर निकालना हो, ट्वेंटी फोर का स्क्वायर निकालना हो तो कितना होगा। देखो इसमें टू डिजिट है, फर्स्ट सेकंड, मतलब टू डिजिट है। अगर दो डिजिट का स्क्वायर निकालना हो तो इस स्क्वायर कैसे हम फाइंड आउट करेंगे, स्क्वायर कैसे निकालेंगे। तो देखो इससे पहले आप जान जाओ कि जो आपका ए प्लस बी का फॉर्मूला क्या होता है। तो आप सभी जानते हैं ए प्लस बी का जो फॉर्मूला होता है वह होता है A square plus two A B plus B square. ठीक है, यह आप जान गए कि ए प्लस बी का होल स्क्वायर कितना होता है। ठीक है, उसके बाद जो है आपको जानना है कि देखो यह मान लो आपका ट्वेंटी फोर है, ठीक है, तो ट्वेंटी फोर इसे हम लोग बोलते हैं टेंस डिजिट। यह क्या है, टेंस, टेंस डिजिट है, ठीक है, और यह आपका जो है यूनिट डिजिट है, यूनिट्स डिजिट है, ठीक है। इसे हम बोलते हैं कि आपका यह जो है टेंस डिजिट है और सॉरी यह आपका यूनिट यूनिट्स डिजिट है और यह आपका क्या है टेंस डिजिट है, ठीक है। तो उसी तरह हम क्या कर रहे हैं कि हम जो सपोज मान ले रहे हैं कि यहाँ पे जो आपका ए है, ए है उसे हम मान ले रहे हैं कितना टेंस डिजिट, ठीक है। ए जो है इसे हम मान ले रहे हैं टेंस डिजिट मान रहे हैं, ठीक है, टेंस डिजिट, ठीक है। और जो बी है उसे हम मान रहे हैं यूनिट्स डिजिट, ठीक है, यूनिट्स डिजिट, ठीक है। तो देखो तो आप क्या करोगे कि सबसे पहले आपको कॉलम बनानी है, क्योंकि टू डिजिट नंबर का अगर स्क्वायर निकालना है बाई कॉलम मेथड तो आपको कॉलम बनाना है, थ्री कॉलम बनाओगे, ठीक है। तो देखो तो ये आपका थ्री कॉलम हो गया, ठीक है।
ये आपका थ्री कलम हो गया। तो मान लो ये आपका क्या है, फर्स्ट कलम है, ये आपका सेकंड कलम है और ये आपका थर्ड कलम है, ठीक है। तो आपने अभी देखा कि a plus बी का जो होल स्क्वायर होता है वह ए स्क्वायर होता है प्लस टू ए बी होता है प्लस बी स्क्वायर है। तो आप क्या करोगे कि फर्स्ट कलम में आप ए स्क्वायर लिखोगे, सेकंड क्लास कलम में जो था आप टू ए बी लिखोगे, ठीक है, टू ए बी लिखोगे और थर्ड कलम में आपको बी स्क्वायर लिखनी है, ठीक है। तो देखो आपने अभी देखा जैसे आपका ट्वेंटी फोर हो गया, ठीक है। तो यह आपका क्या है, टेंस डिजिट है, टेंस डिजिट को हमने क्या माना है, ए, और यूनिट डिजिट को हमने बी माना है, ठीक है। तो यहाँ पे बोल रहा है कि ए स्क्वायर, ए स्क्वायर लिखनी है, तो ए का वैल्यू कितना है, टू है, मीन्स टू का स्क्वायर लिखोगे। उसके बाद सेकंड कलम में बोला है कि आपका टू ए बी का वैल्यू लिखना है, तो टू ए की वैल्यू कितना है, ए के वैल्यू जो है, ए के वैल्यू जो आपका क्या है ना, टू है, ठीक है, टू। उसके बाद बी के वैल्यू कितना है, फोर है, ठीक है। देन बी स्क्वायर, तो बी स्क्वायर क्या है आपका, सॉरी बी कितना है, फोर है, तो मीन्स फोर का स्क्वायर, ठीक है। उसके बाद देखो टू का स्क्वायर कितना होता है, फोर होता है, और two into four into two कितना होता है, eight, eight into two sixteen, ठीक है। उसके बाद जो होता है फोर का स्क्वायर कितना होता है आपका, सिक्सटीन होता है, ठीक है। तो देखो अब क्या करना है आपको, थर्ड जो कलम है थर्ड कलम से स्टार्ट करना, ठीक है, थर्ड कलम से स्टार्ट करना। और थर्ड कलम में जो आपका यूनिट डिजिट है, यूनिट डिजिट है उसको अंडरलाइन कर देना, ठीक है। जो आपका यूनिट डिजिट है उसको अंडरलाइन कर देना, और जो टेंस डिजिट है, जो टेंस डिजिट है उसको आप क्या करोगे, टेंस डिजिट जो है, टेंस डिजिट या हंड्रेड डिजिट कोई भी डिजिट हो उसको आप रिप्लेस कर दोगे सेकंड कलम में, ठीक है। सबसे पहले क्या करोगे, सबसे पहले आप जो थर्ड कलम से स्टार्ट करोगे, थर्ड कलम में जो आपका यूनिट डिजिट होगा उसे अंडरलाइन कर दोगे, और जो भी आपका टेंस हो या हंड्रेड डिजिट बच रहा है उसको आप कहाँ रिप्लेस कर दोगे, टेंस आपको जो था सेकंड कलम में रिप्लेस कर दोगे, ठीक है। तो देखो इसमें जो था आपका यूनिट डिजिट हो गया और फिर आपका क्या टेंस डिजिट बच रहा है, तो टेंस डिजिट को आप क्या करोगे, फर्स्ट सेकंड कलम में रिप्लेस कर दोगे और उसे ऐड कर दोगे, ठीक है। तो देखो सिक्स वन कितना हुआ, सेवन, और वन वन सेवन। फिर अगेन आप क्या करोगे, इसका जो यूनिट डिजिट है उसे अंडरलाइन करोगे, ठीक है, और अंडरलाइन कर दिया, और जो इसका जो सेकंड जो टेंस डिजिट है, मीन्स यह यूनिट आपका टेंस डिजिट वन जो है क्या है, टेंस डिजिट है, तो टेंस डिजिट को आप रिप्लेस कर दोगे किसमें, आप फर्स्ट कलम में, ठीक है, और इसमें आप ऐड कर देना, ठीक है। तो फोर और वन कितना हुआ, फाइव, और इसमें जितना भी डिजिट बचेगा या यूनिट टेंस, टेंस यूनिट बचे या यूनिट टेंस हंड्रेड डिजिट बचे, जो भी आपका नंबर बचे सारे नंबर को आप क्या कर दोगे, अंडरलाइन कर दोगे। अब देखो जो आपका अंडरलाइंड नंबर है वही आपका क्या है, स्क्वायर है, उस नंबर का स्क्वायर है। तो देखो आपका क्या चीज़ ट्वेंटी फोर का स्क्वायर आपने निकाल रहे थे, ठीक है। तो ट्वेंटी फोर का जो अंडर, जो भी, जो अंडरलाइन किए हो उसको आप क्या कर दो, राइट करो, ठीक है। तो यहाँ देखो वो कहाँ से स्टार्ट करोगे, फर्स्ट कलम से, ठीक है। तो देखो यहाँ फाइव है और यहाँ पे सेवन है और यहाँ पे सिक्स है, ठीक है। तो आपका ट्वेंटी फोर का जो स्क्वायर हुआ कितना होगा, फाइव सेवन सिक्स हो जाएगा, मतलब फाइव फाइव सेवेंटी सिक्स होगा आपका ट्वेंटी फोर का स्क्वायर। इसको क्या चीज़ है, कॉलम मेथड्स बनाया, ठीक है। एक और एग्जांपल ले लेते हैं आपको अच्छा से समझने के लिए, ठीक है। सपोज हम क्या कर लेते हैं, आपको, आपको सपोज सबसे हाईएस्ट वाला टू डिजिट लेते हैं, ठीक है, नाइन्टी नाइन का ले लेते हैं, ठीक है। सबसे हाईएस्ट टू डिजिट नंबर है, क्योंकि इसके बाद जो होता है आपका हंड्रेड क्या होता है, थ्री डिजिट होता है, और टेन से नीचे जाओगे तो आपका नाइन हो जाता है। तो नाइन जो क्या है, ये आपका यूनिट डिजिट है, और ये आपका हंड्रेड क्या है, ये आपका थ्री डिजिट हो गया। और टू डिजिट जो होता है लाई करता है आपका टेन से लेके नाइन्टी नाइन तक, मतलब टेन से लेके नाइन्टी नाइन तक ले अगर आप किसी भी नंबर का स्क्वायर निकालना चाहते हो बाई कलम मेथड, तो आप इस प्रोसीजर से कर सकते हो, ठीक है। तो उसके बाद सेकेंड हम लेते हैं, मान लो कि हमको नाइन्टी नाइन का स्क्वायर निकालनी है, ठीक है, बाई कलम मेथड। तो सबसे पहले क्या करोगे आप, देखो यहाँ पे जो है आपका ये, इसे जो है, इसे यूनिट्स डिजिट करते हैं, इसे टेंस डिजिट कहते हैं, ठीक है। तो हमने यूनिट्स डिजिट को क्या माने थे, यूनिट डिजिट को हमने बी माना था और टेंस डिजिट क्या माने थे, ए माने थे, ठीक है। तो देखो सबसे पहले आप क्या करोगे, कॉलम मेथड में सबसे पहले आप कॉलम बनाओगे, ठीक है। तो कितना कलम बनाओगे, थर्ड कलम बनाओगे यूनिट डिजिट में, ठीक है। आप थर्ड कलम बना दो, ठीक है। अगेन आप क्या करोगे, या मान लो आपका फर्स्ट कलम है या आपका सेकंड कलम है या आपका थर्ड कलम है। अगेन जो है ए प्लस बी का जो स्क्वायर आया था उसको आप राइट करोगे तो वह फर्स्ट कलम से स्टार्ट करो। देखो इसमें हमारा ए स्क्वायर, इसमें जो है बी, सॉरी इसमें होगा आपका टू ए बी हो जाएगा, ठीक है, और इसमें आपका बी स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। तो देखो आपने ए स्क्वायर, ए की वैल्यू कितना है, ए के वैल्यू आपका नाइन है, तो नाइन का स्क्वायर, उसके बाद टू, ए का वैल्यू कितना है आपका नाइन है, और बी का वैल्यू कितना है आपका ऑल्सो नाइन है, ठीक है, और बी का वैल्यू कितना है आपका नाइन है, तो नाइन का स्क्वायर, ठीक है। तो देखो आपका नाइन का स्क्वायर कितना होगा, एट्टी वन होगा, और नाइन, नाइन का नाइन इंटू नाइन कितना होगा, एट्टी वन होगा, और एट्टी वन इंटू टू जो होता है आपका वन सिक्सटी टू हो जाएगा, ठीक है। देन इसमें देखते हैं थर्ड कॉलम में नाइन का जो स्क्वायर होगा कितना होगा, एट्टी वन होगा। तो जब अब आप जब आपको अंडरलाइन करने की बात आती है तो आप थर्ड कॉलम से स्टार्ट करना, ठीक है। जब भी अंडरलाइन करने की बात आती है तो आप हमेशा जो होता है थर्ड कॉलम से स्टार्ट करना, ठीक है। तो सबसे पहले क्या करोगे, जो भी यूनिट डिजिट है वह यूनिट डिजिट को आपको अंडरलाइन करनी है, ठीक है। यूनिट डिजिट को अंडरलाइन करनी है और जो आपका टेंस हो या हंड्रेड डिजिट हो उसको रिप्लेस कर देनी है सेकंड कॉलम में, ठीक है। सेकंड कॉलम में जब आप रिप्लेस कर देने और उसे क्या करोगे, ऐड कर दोगे, ठीक है। तो देखो आपका एट है तो एट हो गया, ठीक है। तो इसे ऐड कर दिया, तो देखो तो एट और टू कितना हुआ, टेन, टेन जीरो सिक्स, सिक्स और वन सेवन हुआ एंड देन वन हो गया, ठीक है। उसके बाद देखो अब फिर अगेन आपको क्या करनी है, जो यूनिट डिजिट है उसे अंडरलाइन कर देनी है, ठीक है। और उसके बाद जो टेंस और हंड्रेड्स डिजिट जो है उसको रिप्लेस कर देना है फर्स्ट कॉलम में एंड देन उसे ऐड कर देनी है, ठीक है। तो देखो सेवनटीन है तो इसमें सेवनटीन को हम ऐड कर देना फर्स्ट कॉलम में, ठीक है। तो देखो तो सेवन वन एट हो गया, एट वन नाइन हो गया, ठीक है। और इसमें जो भी नंबर आ रहा है आपको उसको अंडरलाइन कर देना है, ठीक है। और उसके बाद आपको क्या चीज़ का स्क्वायर निकालना था, नाइन्टी नाइन का स्क्वायर फाइंड आउट करना था। तो देखो जो भी अंडरलाइन जो डिजिट आ रहा है वही जो है इस नंबर नाइन्टी नाइन का स्क्वायर है। वह कहाँ से स्टार्ट करोगे, थर्ड कॉलम से स्टार्ट मत करना, फर्स्ट कॉलम से स्टार्ट करना, ठीक है। तो देखो कितना होगा, नाइन एट जीरो वन, ठीक है। तो ये जो है आपका नाइन्टी नाइन का स्क्वायर है, ठीक है। तो आप जो होता है किसी भी टू डिजिट नंबर को, two digit, three digit number भी बताएंगे, लेकिन इसमें जो ए प्लस बी का फॉर्म ए स्क्वायर पर बना हुआ है, इसीलिए अगर आपको दो डिजिट नंबर का स्क्वायर फाइंड आउट करना हो बाय कॉलम मेथड से तो आप इस प्रोसीजर से उसको सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। और उसके जो भी जो डिजिट है, जो भी नंबर है टू डिजिट नंबर, उसका स्क्वायर फाइंड आउट कर सकते हो, ओके। तो प्लीज़ दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लगे और आपके लिए हेल्पफुल है तो प्लीज़ चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब प्लीज़ ज़रूर करें, क्योंकि आपके लाइक एंड सब्सक्राइब ही मोटिवेट कर दोस्तों। Okay, thank you friends.